दोस्तो कहा जाता है की जो भी व्यक्ती सूरेव को जल चड़ाता है, नित्परती दिन उनकी सेवा करता है। उन्हें ना तो कभी शनी दोस से पीड़ा होती है और ना है कभी मिल्त्यू का भेह रहता है। सूरेदेव को सभी देवों का राजा माना जाता है और यह सूरेदेव को चड़ाने वाले जल की परंपरा वेधिकाल से ही चली आ रही है। जोति शास्त्र की माने पुराणों में यह वर्नित है कि सूरेदेव को नित्पर्ति दिन जल चड़ाने से रोग दोस आदी का अंत होता है और जातक की सभी मनुवांचीति च्छाएं पूरी हो जाती हैं। सूरेदेव को जल चड़ाने वाले लोटे से जो जल जमीन पर गिरता है वज्जर के समान मजबूत हो जाता है और मनुष्य के सामने एक वज्जर बन करके उसकी सभी समश्याओं से उसे बचाता रहता है। दोस्तो कल्यूग में तीन ही देवी देवताओं को पूजा जाता है। उन्हें साक्षात माना जाता है। पहले हैं बजरंग बली जिनका नाम आपको कमेंट बोक्स में अवश्य लिखना चाहिए। जय बजरंगवली अवस्य लिखे हैं दूसरे है सूरे देव और तीसरी है माता वैशनदेवी इन में से δोस्तों सूरे देव को आप साक्षात उनका दर्सन कर सकते हैं सूरे देव को साक्षात प्रकाट होने वाले देवी देवताओं में से सबसे उपर का स्थान दिया गया है इसलिए सूरे देव को सभी देवों का राजा कहा जाता है दोस्तों अगर आपको भी मान सम्मान की प्राप्ति करनी है तो आपके कुंडली में सूरे देव को सुब ग्रह में सामिल होना चाहिए जिन मनुश्यों की कुंडली में सूर्य सुविश्थिति में होता है उन्हें बड़ी सफलताई हाशिल हो जाती है लेकिन अगर सूरे असुबिष्थिती में हो तो मनुश्य को कड़ी से कड़ी मेहनत करने के बाद कठोर परिश्रम करने के बाद भी सफलता नहीं मिल पाती है नोकरी में आ रहीं परेशानी हो या बिजनिस में सफलता प्राप्त करना हो ये केबल एक लोटा जल अर्पित करने से ही सूरे देव को नित्र पड़ती दिन एक लोटा जल अर्पित करें इसी से आपकी सभी समश्याओं का अंत हो जाता है जोतिश सास्तर में साफ साफ लिखा है कि जो भी व्यक्ति सूरे देव की पूजा करता है उसे अपने घर में और समाज में मान सम्मान मिलता है मनोवान से दिछाएं जल्दी पूरी हो जाती है और व्यक्ति चाहें कितना भी निर्दन हो उसे अपनी दर्द्रता से मुक्ति मिल जाती है दोस्तो आज की इस वीडियो को बनाने के पीछे भी यही कारण है आज की वीडियो में हमा पज्योति सास्तर के नुसा पुराने एक धर्म गरंतों और पुराणों में सूरे देव को जल्द चड़ाने का जो सही समय है वो बताने जा रहे हैं अगर आप सूरे देव को सही जर्मान पर चल देते हैं अगर सूरे देव को जल्द चड़ाने की बात की जाए तो सूरे देव को जल्द चड़ाने का पहला नियम कहता है सूरे देव कोरे चाहिए ये किरिया सुर्य आठ मजे से पहले ही पूर्व हो जानी चाहिए सुर्य उधे होने के तुरंत बार पूर्व दिशा की और मुक करके और सुर्य अस्त होने से तुरंत पहले पस्चिन दिशा की और मुक करके चल चड़ाने से आपको यश्की प्राप्ती होती है सूरे को अर्ग देने वाला लोटा यदि तांबे का है तो ही आपको हर प्रकार का फल मिलता है पीतल, लोहे या स्टील के लोटे से जल चड़ाय होई जल से आपको इन सभी में से कुछ भी प्राप्त नहीं होता है यदि आप सूरे देव को किवल जल चड़ाते हैं तो इसका भी आपको पूर्ण फाइदा नहीं मिलता है पूर्ण फल प्राप्त नहीं होता है आपको सूरे देव को जल चड़ाते वक्त इसे एक खास मंतर का भी जाप करना चाहिए ओम आधित्याय नमह इस मंत्र का जाप करते हुए ही आप सूरेदेव को जल चड़ाएं सूरेदेव को नित्य पड़ती दिन जल चड़ाते हैं और आपको उसका पूर्ण फल नहीं मिलता है तो उसकी पूर्ण फल की प्राप्ती के लिए जिस स्थान पर खड़े ओकर आपने सूरेदेव को जल चड़ाया है उस स्थान की वहीं पर घूम करके तीन मार्क परक्रमाय करने चाहिए और चिस स्थान पर खड़े ओकर आपने जल चड़ाया है उस स्थान को भी प्रणाम करना चाहिए तभी सूरे देव से पूरे आशिरवाद को और पूरे लाव को आप राप्त कर पाएंगे सूरे को जल चड़ाते वक्त एक पात्र को जमीन पर रख ले और उसी में जल अर्पित करें क्योंकि दोस्तों ऐसा माना जाता है कि सूरे को जल चड़ाने वाला जल जब जमीन पर गिरता है तो उसके कुछ चड़े आपके बैर पर गिरते हैं जो की बेहत अशुम माना जाता है ये ना हो इसलिए आप एक पात्र को जमीन पर रख ले और उसारा जल उसी में अर्पित कर दे ताकि कोई भी जल का चड़ा आपके बैरों पर ना गिरे बात में आप अपने घर में जो भी आप ओदा लगाया रखा है आप उसमोश जल को अर्पित कर सकते हैं या फिर आप किसी भी मंदिर में जाकर के किसी भी पीपल के पेड़ के नीचे या फिर तुलसी माता के नीचे उस जल को अर्पित कर सकते हैं कि आप सूरदेव को जल चड़ाने के बाद उनसे फल की काम ना जल्दी रखना चाहते हैं तो आप सूरदेव को जल देने वाले लोटे में थोड़ा सा मिश्टान या फिर कुम-कुम या फिर एक लाल फूल या फिर इन सभी चीजों को आप डाल सकते हैं ताकि आपको फल की प्राप्ती जल्दी हो तो दोस्तों आज की इस वीडियो में के वर इतना ही कल फिर आप से मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिद्र में जादे धन्यवाद कमेंट बॉक्स में लिखना ना भोले जाये बजरंग बली